दोस्तों अभी तक SSC mts हवलदार का एग्जाम टोटल छह शिफ्ट में हो चुका है, तो सभी छह शिफ्ट को बहुत ही डीपली एनालाइज करने के बाद आपके लिए निकाल के लेकर आ चुका हूं मोस्ट इंपोर्टेंट डेटा। दोस्तों अगर आप इस डेटा को अपने एग्जाम से पहले प्रिपेयर कर लेते हो ना, तो समझिए एग्जाम में आपने काफी हद तक झंडे गाड़ लिए हैं, क्योंकि यहां पर मैं आपको एग्जैक्टली बताने वाला हूं कि किस सब्जेक्ट से, किस टॉपिक से, किस टाइप के क्वेश्चंस आने वाली शिफ्ट के एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जनरल अवेयरनेस सब्जेक्ट के बारे में, क्योंकि काफी सारे लोग इसी सब्जेक्ट से डरे हुए हैं और मैक्सिमम लोग पच्चीस में से कोई पंद्रह, कोई सोलह, कोई अट्ठारह तक ही क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पा रहा है। दोस्तों अभी तक सभी छह शिफ्ट को बहुत ही गहराई के साथ एनालाइज करने के बाद यह निष्कर्ष निकल के आया है कि इस बार जनरल अवेयरनेस में सबसे हॉट टॉपिक बना हुआ है बुक्स एंड ऑथर का, क्योंकि अब तक हर एक शिफ्ट में इस टॉपिक से रिलेटेड कम से कम दो क्वेश्चन गारंटीडली पूछे जा रहे हैं। जैसे कि एक सितंबर वाली फर्स्ट शिफ्ट में ही क्वेश्चन बना था कि cracking the code of my journey book किसने लिखी है, विंग्स ऑफ फायर से रिलेटेड आज क्वेश्चन बना, प्लेइंग it my self एक सितंबर को क्वेश्चन बना था, red earth and pouring rain एक सितंबर को क्वेश्चन बना था, my story आज क्वेश्चन बना, born again on the mountain आज वाली शिफ्ट में क्वेश्चन बना, अनटचेबल आज की दूसरी शिफ्ट में क्वेश्चन था, और एक लेखक है आनंद, उनसे रिलेटेड कौन सी बुक है, एक ऐसा क्वेश्चन बना था। तो भाई बुक्स और ऑथर मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक बना हुआ है, इससे रिलेटेड एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, इस टॉपिक को अच्छे से कवर कर डालिए। नेक्स्ट हमारा स्पोर्ट, हर एक शिफ्ट में कम से कम चार क्वेश्चन स्पोर्ट से बन ही रहे हैं। जैसे कि आज क्वेश्चन बना कि सैंतीसवां नेशनल गेम का आयोजन कहां पर होगा, ओ डी आई वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस से रिलेटेड क्वेश्चन बन चुका है। एक सितंबर को FIFA under seven women under seventeen women Asia cup से क्वेश्चन बन चुका है। खेलो इंडिया यूथ गेम दो हज़ार तेईस से आज क्वेश्चन बना, ओ डी आई वर्ल्ड कप दो हज़ार ग्यारह से क्वेश्चन बन चुका है। साथ ही इंटरनेशनल गेम से क्वेश्चन बन चुका है, ओलंपिक दो हज़ार चौबीस से क्वेश्चन आ चुका है। साथ ही आज I P L दो हज़ार बाईस से रिलेटेड क्वेश्चन बना, शुभमन गिल विराट कोहली से क्वेश्चन बन चुका है। साथ ही गेटे शोरो बैडमिंटन प्लेयर है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बना। एशिया कप हॉकी से क्वेश्चन बन चुका है। संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है, डायमंड लीग किस खेल से संबंधित है, ऑरेंज कैप दो हज़ार तेईस में किसको मिला I P L में, इस टाइप के क्वेश्चन अब तक स्पोर्ट से बन चुके हैं। तो स्पोर्ट भी मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक बना हुआ है, स्पोर्ट को पढ़ डालिए, अच्छे से कवर कर डालिए। करंट अफेयर आपके एग्जाम में कम से कम चार क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में आ रहे हैं और उनमें से दो से तीन क्वेश्चन स्पोर्ट से ही आ रहे हैं, तो स्पोर्ट टॉपिक को हल्के में मत लीजिएगा। तीसरा हॉट टॉपिक है हमारा आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद। देखिए दोस्तों अब तक आर्टिकल चौवालीस से क्वेश्चन बन चुका है, आर्टिकल एक सौ उनचास, आर्टिकल पच्चीस से अट्ठाईस, आर्टिकल उनतीस तीस, आर्टिकल एक सौ उनतीस, आर्टिकल इक्कीस, आर्टिकल उनतालीस ए, आर्टिकल इक्यावन ए, आर्टिकल एक सौ बारह से रिलेटेड अब तक क्वेश्चन बन चुके हैं। तो जो अनुच्छेद टॉपिक है ना, इसको फोड़ डालिए। आपने देखा होगा SSC mts दो हज़ार बाईस, S S C constable G D, S S C सी एच एस एल दो हज़ार तेईस, एस एस सी सी जी एल में भी आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन भर भर के आए थे, तो ये टॉपिक हॉट टॉपिक है बहुत ही। नेक्स्ट है फोक डांस, यानी कि लोक नृत्य से रिलेटेड हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन देखा गया है। जैसे कि पहले दिन पहली शिफ्ट में यक्षगान कौन से राज्य का लोक नृत्य है? कर्नाटक। कथकली कजरी डांस से क्वेश्चन बन चुका है, एक सितंबर की तीसरी शिफ्ट में क्वेश्चन था। राउत नाचा से आज क्वेश्चन बना। यामिनी कृष्णमूर्ति किस नृत्य से संबंधित है? साथ ही शोभना नारायण किस नृत्य शैली से संबंधित है? कुचिपुड़ी। साथ ही कामाद डांस से रिलेटेड अब तक क्वेश्चन बन चुके हैं। आर्ट और कल्चर से संबंधित जो पर्सनैलिटी है ना, उनसे रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जैसे कि आज सेकंड शिफ्ट में पंडित रविशंकर से रिलेटेड क्वेश्चन बना, साथ ही भजन सोपारी से रिलेटेड एक तारीख को क्वेश्चन बना था, शारोद प्लेयर से रिलेटेड क्वेश्चन बना, पंडित जशपाल सिंह से क्वेश्चन बना किस घराने से संबंधित है, साथ ही सितार प्लेयर, साथ ही मंजू भार्गवी किस वाद्य यंत्र से या फिर किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। इस टाइप के क्वेश्चन बन रहे आर्ट एंड कल्चर में। और देखिए दोस्तों, बहुत सारे एग्जैक्ट क्वेश्चन तो स्टूडेंट से हमें पता नहीं चल पाते क्योंकि स्टूडेंट्स एग्जाम सेंटर से बाहर निकल के भूल जाते हैं। तो जितना डेटा हमें मिल पाया उसके बेसिस पर मैं आपको ये एनालिसिस प्रोवाइड करा रहा हूं। एक हॉट टॉपिक हमारा इस बार बना हुआ है नेशनल मूवमेंट्स, यानी कि दोस्तों अठारह सौ पिचासी से लेकर आजादी तक उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में जितनी भी नेशनल मूवमेंट्स हुई हैं उनसे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। जैसे कि आज मुस्लिम लीग से क्वेश्चन बना, पहले दिन नेहरू रिपोर्ट से क्वेश्चन बना था, पॉलिटिकल गुरु कौन थे गांधी जी के, ये क्वेश्चन पहले दिन पहली शिफ्ट में था। लाहौर कॉन्स्पिरेसी से आज पहली शिफ्ट में क्वेश्चन बना, दिल्ली दरबार से रिलेटेड आज क्वेश्चन बना, एक दो और क्वेश्चन नेशनल मूवमेंट से बने। तो भाई राष्ट्रीय आंदोलन जितने भी हुए कवर कर डालिए। नेक्स्ट है अवार्ड, यानी कि जितने भी पुरस्कार हैं चाहे वो हमारा सम्मान हो, उनसे रिलेटेड मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। जैसे कि आज कालिदास सम्मान से क्वेश्चन बना, पद्मश्री दो हज़ार बाईस किसको दिया गया, साथ ही भारत रत्न आ, कौन से सिंगर को दिया गया, ऐसा कुछ क्वेश्चन था पहले दिन पहली शिफ्ट में। लिटरेचर लिटरेचर अवार्ड दो हज़ार तेईस से क्वेश्चन बना, आज उन्नीस सौ चौरानवे में क्वेश्चन बना कि आज की क्वेश्चन बना था कि आज उन्नीस सौ चौरानवे ग्रैमी अवार्ड किसको दिया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न दो हज़ार बाईस किसको दिया गया, भूपेन हजारिका से रिलेटेड किसी अवार्ड पूछा गया कि इनको कौन से अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो इस टाइप के क्वेश्चन अब तक अवार्ड से बन चुके हैं। टेम्पल और मॉन्यूमेंट्स, यानी कि जो प्रसिद्ध मंदिर है और ऐतिहासिक इमारतें हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन बन रहे हैं। जैसे कि पहले दिन बृहदेश्वर मंदिर से क्वेश्चन बना, साथ ही भीतरगांव टेम्पल से पहले दिन क्वेश्चन बना, चार मीनार पहले दिन क्वेश्चन पूछा गया। आज विजय स्तंभ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया कि ये कौन से मुगल शासक के द्वारा बनवाया गया था। साथ ही भटरी टेम्पल से क्वेश्चन बना, सिद्धिविनायक मंदिर कहां पर है, आज ही क्वेश्चन बना। तो भाई ये हमारे टेम्पल कवर किए जा रहे हैं। नेक्स्ट है विटामिन, जनरल साइंस में विटामिन बहुत ज्यादा कवर किए जा रही है, जैसे कि विटामिन ए से क्वेश्चन बन चुका है, विटामिन सी से क्वेश्चन बना, एस्कॉर्बिक एसिड कौन से विटामिन का नाम है, दूसरा नाम है, केमिकल नेम है। विटामिन बी बारह से क्वेश्चन बन चुका है, कौन सा विटामिन स्किन के लिए हेल्पफुल होता है, ये क्वेश्चन बन चुका है। ब्लड क्लोटिंग में कौन सा विटामिन मदद करता है, ये क्वेश्चन। नाइट नाइट ब्लाइंडनेस को खत्म करने के लिए कौन सा विटामिन हेल्पफुल होता है, या फिर किस विटामिन की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि जो रतौंधी होती है वो होता है। इस टाइप के क्वेश्चन अभी तक बन चुके हैं। तो भाई इस बार एमटीएस के हर एक शिफ्ट के एग्जाम में इन टॉपिक्स को प्रायोरिटी पे रखा है एसएससी ने, मतलब टीसीएस ने। इनसे रिलेटेड रिपीटेड हर एक शिफ्ट में मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अब कुछ टॉपिक्स ऐसे भी हैं जिनसे रिलेटेड इक्का दुक्का क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, मतलब किसी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछ लिया, किसी में नहीं पूछा। वो कौन से टॉपिक्स हैं? वो ये सभी टॉपिक्स हैं, वो ये सभी टॉपिक्स हैं जैसे कि नेशनल और national and state scheme, scheme यानी कि योजनाओं से रिलेटेड क्वेश्चन बन रहे हैं, लेकिन लगातार क्वेश्चन नहीं बन रहे, किसी शिफ्ट में क्वेश्चन है, किसी में नहीं है। अपॉइंटमेंट्स, नियुक्तियां से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन अभी तक मुश्किल से पूछा गया है। डेज और थीम से अभी तक एक भी क्वेश्चन नहीं देखा गया। नेशनल पार्क से अभी तक एक दो ही क्वेश्चन मुश्किल से देखा गया। बैटल यानी कि युद्ध से बस आज एक क्वेश्चन बना, पानीपत का युद्ध। साथ ही रिवर और लेक से अभी तक केवल दो ही क्वेश्चन पूछे गए, जैसे कि आज साल्ट लेक के बारे में पूछा गया और पहले दिन शायद कोई सी नदी के बारे में पूछा गया था, त्याशांगपो नदी के बारे में। इंडेक्स सूचकांक से रिलेटेड अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं देखा गया। इंटरनेशनल समिट यानी कि सम्मेलन नहीं पूछा गया अभी तक। फेस्टिवल से एक दो क्वेश्चन मुश्किल से बना है। सेंसस जनगणना से रिलेटेड मुश्किल से दो तीन क्वेश्चन अभी तक बने हैं छह शिफ्ट को मिलाकर। डायनेस्टी यानी कि राजवंशों से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं देखा जा रहा है। अमेंडमेंट्स यानी कि संविधान संशोधन से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन नहीं देखा गए। इंडस वैली सिविलाइजेशन से रिलेटेड एक दो क्वेश्चन मुश्किल देखा गया है। सोलर सिस्टम सौर मंडल से रिलेटेड अभी तक ज्यादा क्वेश्चन नहीं देखे गए। सी एम और गवर्नर ऑफ स्टेट्स ज्यादा क्वेश्चन नहीं आए हैं। मिलिट्री एक्सरसाइज से अभी, से अभी तक क्वेश्चन नहीं देखा गया। देखिए दोस्तों, ये टॉपिक्स हर बार एग्जाम में आते थे, हर बार इनसे रिलेटेड मैक्सिमम क्वेश्चंस आते थे, लेकिन अभी तक इनको कवर नहीं किया जा रहा है। देखिए दोस्तों, हो सकता है कि पांच छह दिन बाद काफी सारी शिफ्ट का एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा, जब ये टॉपिक खत्म हो जाएंगे हो सकता है कि एसएससी इन टॉपिक्स के ऊपर शिफ्ट हो जाए। तो पहली प्रायोरिटी तो आपकी यही है, अगर आपका एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है, पहले इन सभी टॉपिक्स को कवर करिए। जो टाइप के क्वेश्चन अब तक पूछे जा चुके हैं उन टाइप के क्वेश्चंस के ऊपर फोकस करिए, उन उसके बाद इन सभी टॉपिक्स को भी कवर करिए। ये भी छूटने नहीं चाहिए, हालांकि क्वेश्चंस कम पूछे गए लेकिन है तो इंपॉर्टेंट। और current affairs last eight month का मतलब अगर आप दो हज़ार तेईस का भी करंट अफेयर पढ़ लोगे तो बात बन जाएगी। चार क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में करंट अफेयर के आ रहे हैं, उसमें से भी दो तीन क्वेश्चन आपके स्पोर्ट और अवार्ड से पूछे जा रहे हैं। तो भाई दो हज़ार तेईस का ही करंट अफेयर पढ़ लो, बात बन जाएगी, ज्यादा पीछे जाने की जरूरत नहीं है। इंग्लिश की बात करें भाई, इंग्लिश का वेटेज क्या रहा है। इडियम फ्रेज इंग्लिश में हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन इडियम फ्रेज से आ रहे हैं, जैसे कि nail on the head question बन चुका है, कप ऑफ अ टी बन चुका है, call a spade a spade, Sell like the hot cake, call the shots, a dime a dozen, bark up the wrong tree, face the music, इस टाइप के अभी तक इडियम फ्रेज एग्जाम में पूछे जा चुके हैं छह शिफ्ट को मिलाकर। हर एक शिफ्ट में इडियम फ्रेज के दो क्वेश्चन आ रहे हैं। सिनोनियम एंटोनियम, हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन सिनोनियम से, हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन एंटोनियम से पूछे जा रहे हैं। अभी तक इन ये क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं जैसे कि repulsive, feud, fragile, admire, peculiar, साथ ही clown, succession, obliterate, embezzle, restrain. अभी तक ये एंटोनियम सिनोनियम के फॉर्म में पूछे जा चुके हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, जैसे कि आज की शिफ्ट में study of sound, basic question पूछे जा रहे हैं। हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का आपको मिलेगा। स्पेलिंग टेस्ट से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जैसे कि अभी तक accommodate, embrace, separate, crust, success, further, committee, aggravate, ये क्वेश्चन बन चुके हैं। फिल इन the blank से हर एक शिफ्ट में तीन से चार क्वेश्चन बन रहे हैं, बेसिक है, प्रीपोजिशन पूछा जा रहा है, ज्यादातर article a and an the ये पूछे जा रहे हैं। क्लोज टेस्ट हर एक शिफ्ट में पांच बेसिक क्वेश्चन आ रहे हैं, सिंपल सा पैराग्राफ देते हैं, कर लोगे। स्पोर्टिंग एरर से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन, ज्यादातर वर्ब की एरर पूछी जा रही है, वर्ब की एरर पूछी जा रही है, ठीक है, तो दो क्वेश्चन आए, तो यही वेटेज है। बाकी एक दो क्वेश्चन मिसलेनियस इधर उधर से आ जाता है, नरेशन, एक्टिव पैसिव वॉइस कुछ भी कवर नहीं किया जा रहा है। यही टॉपिक मोस्ट इंपोर्टेंट है, इन्हीं के ऊपर फोकस करिए। इडियम फ्रेज का ये लेवल है, एंटोनियम सिनोनियम का ये लेवल है, स्पेलिंग टेस्ट का ये लेवल है, और fill in the blanks basic है, प्रीपोजिशन आर्टिकल कवर किए जा रहे हैं, क्लोज टेस्ट का पैराग्राफ बिल्कुल बेसिक है, पांच क्वेश्चन आसानी से कर लोगे। स्पोर्टिंग एरर में वर्ब को ज्यादा फोकस किया जा रहा है। बात करते हैं रीजनिंग। रीजनिंग बिल्कुल बच्चों वाली आ रही है, इजीली कर लोगे। हर एक शिफ्ट में कम से कम तीन से चार कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन आ रहे हैं। एनालॉजी से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन बन रहे हैं। सीटिंग अरेंजमेंट से किसी शिफ्ट में क्वेश्चन है, आज की दोनों शिफ्ट में एक एक क्वेश्चन आया। डिक्शनरी ऑर्डर से एक या दो क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में है। मैथमेटिकल ऑपरेशन जिसको आप बोर्ड मास भी बोल देते हैं, इस टॉपिक से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन पक्का आ रहा है। यानी कि अगर प्लस की जगह माइनस कर दे, माइनस की जगह मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लीकेशन की जगह डिविजिबल कर दे, तो फाइनल इक्वेशन हमारी क्या होगी। सिलोगिज्म से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, नंबर सीरीज से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, फिगर सीरीज से एक क्वेश्चन आ रहा है, मिरर या फिर वाटर इमेज, किसी शिफ्ट में मिरर इमेज से है, किसी शिफ्ट में वाटर इमेज से है, बात ऑलमोस्ट एक ही है हमारी। एम्बेडेड फिगर से एक क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में, डायरेक्शन सेंस एक क्वेश्चन, ब्लड रिलेशन एक क्वेश्चन, रैंकिंग एक क्वेश्चन, साथ ही फिगर क्लासिफिकेशन से एक क्वेश्चन। तो भाई ये वेटेज आ रहा है रीजनिंग का, क्वालिफाइंग नेचर है, इजीली कर लोगे। नेक्स्ट वन है हमारा mathematics, numerical ability. Time and work से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन, प्रॉफिट एंड लॉस से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन, परसेंटेज से हर एक शिफ्ट में एक बेसिक क्वेश्चन, मिक्सचर एलिगेशन से हर एक शिफ्ट में एक बेसिक क्वेश्चन, मेंसुरेशन से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन आ रहे हैं। आज की शिफ्ट में ट्रायंगल और सर्कल से पूछा गया था।
परसों वाली शिफ्ट में स्फीयर से पूछा गया और कोन से पूछा गया। तो भाई ट्राइंगल, स्फीयर, कोन, सिलेंडर, इनको कवर करिएगा, बात बन जाएगी। तो मेंसुरेशन से हर एक शिफ्ट में दो क्वेश्चन पक्का आ रहा है। एवरेज से हर एक शिफ्ट में एक बेसिक क्वेश्चन आ रहा है। इनिंग वाली क्वेश्चन के ऊपर थोड़ा ज्यादा फोकस करिए। टाइम एंड डिस्टेंस से दो क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक बच्चों वाले आ रहे हैं, ट्रेन वाले आ रहे हैं, कार वाले आ रहे हैं, बोट स्ट्रीम को ज्यादा फोकस नहीं किया गया। सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, सिंपल एक क्वेश्चन सिंपल इंटरेस्ट से, एक क्वेश्चन कंपाउंड इंटरेस्ट से। डेटा इंटरप्रिटेशन से एक क्वेश्चन किसी शिफ्ट में आ रहा है, किसी में नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी कवर कर लीजिएगा क्या जाता है। रेशियो प्रोपोर्शन से एक क्वेश्चन आ रहा है। तो भाई ये न्यूमेरिकल एबिलिटी का हमारा है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है मैथ्स और रीजनिंग में, और क्वालिफाइंग नेचर है, कर लोगे, बहुत ही आसान है। ज्यादा फोकस आपको जो करना है वो इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस के ऊपर करना है। सारी चीजें आपको बता चुका हूं। छह शिफ्ट को मैंने एनालाइज किया है, एक दो तीन शिफ्ट को एनालाइज करके बात नहीं बनी थी, इसलिए मैंने छह शिफ्ट को एनालाइज किया, तीन दिन एग्जाम, तीन दिन का वेट किया ताकि छह शिफ्ट में एग्जाम हो जाए, तब ये वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। तो चलिए दोस्तों, इसको जरूर फोकस कर लीजिएगा, बढ़िया बेनिफिट आपको मिलेगा। इतना डीप एनालिसिस मेरे हिसाब से तो अभी तक यूट्यूब के ऊपर आपको किसी ने प्रोवाइड नहीं किया होगा। मेरी आंखें देख लीजिए कैसी हो रही है, रात रात भर मुझे एनालाइज करने पड़ते हैं आ, ये सारा डेटा। तो चलिए दोस्तों, फाइनली वीडियो पसंद आई हो ना आपको, मेरा काम पसंद आता हो तो वीडियो को बिंदास लाइक करिएगा, कोई भी रोक टोक नहीं है। कमेंट करके अपने अच्छे अच्छे सजेशन दीजिएगा, अपना प्यार जरूर दिखाइएगा, सभी कमेंट्स में पढ़ता हूं। बाकी कोई ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो Instagram के ऊपर मिल जाऊंगा Sonu ahlawat के नाम से। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।